पूरिया के कजबा में इस्थथ है 300 साल पुराना गुप्त काली मंदिर कहते हैं कि माता सती के शरीर के 52 खंडों में से एक खंड यहां भी गिरा था जिस कारण इसे गुप्त काली मंदिर कहते हैं यहां माता वैशनो देवी की तरह गुफा बना कर उसमें दीवी देवताओं की प्रतिमा स्थापित की गई है, वहीं 108 दीवी देवताओं की प्रतिमा इस मंदिर में स्थापित है, गुत्त काली मंदिर के पुजारी शंकरपंडित ने कहा कि करीब 300 सालों से यहां मंदिर यहा काली पूजा के मौके पर विशेश पूजा तो होती ही है साथ ही नवरात्री में भी यहाँ विशेश पूजा अरजना होती है खास बात तो यहाँ है कि यहाँ साल बर माता की जोती जलती रहती है उजारी ने बताया कि यहाँ जोती मातत ज्वाला मुखी की अखंड जोती से लाई गई है जिसका अन्त सालों भर यहाँ अखंड जोती जलती रहती है वही मंदिर में पूजा करने आई श्रधालू चंदरप्रसाद साहने का कि यहाँ नेपाल, बंगाल, बिहार के अनिचित्र समेत दूर दूर से श्रधालू आते हैं सबकी मनुकामनाय माता पूरी करती है यहाँ के वैश्नो देवी की गुफा और माता का पिंड काफी खास है यहाँ पर तंत्रमंत्र से लोगों का इलाज भी होता है यह गुप्त काली मंदिर है जो कि शती के वावन खंड हुआ एक खंड यह गिरा जो गुप्त यह गुप्त है इसलिए गुप्त काली के नाम से जाना जाता है जो कि मार्क यहाँ पिंडी अभी पिंडी है उनकी पूजन होते हैं हर शनीचर मंगल दर्वार लगते हैं बहुत दूर दूर को लोग आते हैं बंगाल निपाल बिहार पटना हर जगे को लोग आते हैं यहां पर दर्शन करते हैं उनको मनो कामना पूज होते हैं अचे डिपावली का इसका मतलम हत्म है कि इसका रात में जो चौका पूजा होते हैं गुप्त मां का पिंडी का पूजा होते हैं जो कि इनका हर अभी से इस पूजा होते हैं तो कितनी देवी देथ हैं यहां तो देवी देथा एक स्वाठ अखन जोती भी है अचैक उपर में देख रहे हैं कि वहां पर भी माहिस्नोदीवी है यह कर नो रुख कभी देवी का इस्थापी किया गया देवी का एवहां लोग जाते वर दर्शन करते हैं मनों कामना फोलेगा क्या पड़िशेगा देख रहे हों माता बैसनों देवी का जो मा तिरकुटा परवत पर जो रहती है उसी टैप कर यहां पर गुफा बनाया गया है सारे माता मतलब यहां पर विराज माना इदर जो देख रहें हैं तस महाविट्या का मंदीर है जैसे मता का मख्या हिए जो मतलब क्या पर किमाने हैं इधर माता का पूजन होता is तरहो सपता तरह बससेद def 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 के यह मानफे दूर से आते हैं लोगे यह पर पटना वा भागलपुर वा पूरा विहार का जितना भी सारे लोग सब जिसको जनकारी तुछ सब आते हैं और अपने मनोकामना को पुरा करती है बिक्की कुमार घर्मदारगाट हुआ कशवा यहां हम लोग का जो है कि जनमस्तल है और यह माता का दरवार जो है कि बहुत पुराना है और यह यहां जो भी मतलब मनोकामना लेके आते हैं यहां हर मनोकामना जो है कि मता का सक्ति से प्राप्त करके जाते हैं कोई भी भक्त यहां से निरास होके नहीं जाते हैं यह वो देवी अस्तल है जो कस्वा का एक सान है एक सम्मान है और यहां जो भी दर्सन करने के लिए आते हैं वो खुसी खुसी यह हस्ते हुए जाते हैं यह माता रानी का दर्वार यह ऐसा अधभुत सकती है इसमें वह बिखाई तो नहीं देता है लेकिन जो भी यहां आते हैं और यह मन से जो भी यहां मनत मांगते हैं वो माता सक्ती जुएकी उन्हें परदान करती है और वो खुस होके जाते हैं, सुप से जाते हैं, अच्छे से रहते हैं, हर चीश से वो स्वस्त रहते हैं ये महा सक्ती गुप्त काली मंदिर के नाम से प्रख्यात है, और कस्वावासी क्या बहुत दूर दूर के भी लोग यहां आते हैं, जिनकी मनोकामना पूर्ण होते हैं, और यहां इस बार भी भव्वेजुए की मतलब पुजा अर्चना मतलब मागुप्त काली मंदिर में किया अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्स्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें